Hello friends, welcome to my knitting channel. मैं प्रमीला शर्मा आज आप लोगों के लिए XL Size की एक जैकेट लेके आई हूँ। इस जैकेट को कैसे बनाना है, कितने फंदे लेने हैं XL Size की जैकेट बनाने के लिए, कितनी लंबी हमें ये जैकेट बनानी है और इसके बैक पार्ट में कितने फंदे हैं, इसके मुड्ढे कैसे घटाने हैं, मतलब बहुत सारी जानकारी आज मैं आपको इसमें दूंगी। और फ्रंट पार्ट में कितने फंदे लेने हैं, कितने में हमारी बटन पट्टी का बटन पट्टी बनेगी, ये सब मैं आज आपको बताऊंगी। और अपने जो मैं ये डिज़ाइन डाल रही हूँ, ये डिज़ाइन कैसे एडजस्ट होगी, ये सब आज मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसकी एक वीडियो बनाई थी, वो मैं जब मैंने अपना ये चैनल स्टार्ट किया था तो स्टार्टिंग में ही मैंने ये इसकी वीडियो बना के थोड़ी सी XL Size की जैकेट का यही सेम डिज़ाइन, सेम इसका बॉर्डर का डिज़ाइन का सब ये मैंने आपको दिखाया था और बताया था। लेकिन अब काफ़ी गैप हो चुका है, तो एक बार मैं फिर से आपको उसके बाद मैं अपनी अगली वीडियो नहीं डाल पाई थी, लेकिन अब मैं इससे रिलेटेड आज से आपको वो सारी बातें बताऊंगी। और फिर आप इसका जो है तो पूरा पार्ट जो है तो मैं one part one, part two, part three करके मैं आपको पूरा इसमें दिखाऊंगी। तो आज देखिए मैं आपको इसके बैक पार्ट के बारे में अभी बताती हूँ, फिर आगे जो फ्रंट का है उसकी उसमें भी बताऊंगी, उसके बारे में भी बताऊंगी। तो देखिए पहले मैं आपको बैक पार्ट का बताती हूँ। तो फ्रेंड्स ये मैंने जैसे बताया आपको कि XL Size की जैकेट बनाना स्टार्ट किया है। तो सबसे पहले तो फ्रेंड्स आप ये देखिए कि थ्री प्लाई की हमारी वूल है ओसवाल कंपनी की। ओसवाल कंपनी की थ्री प्लाई की तीन तार वाली ये वूल है। इसमें मैंने देखिए स्टार्टिंग से ही नौ नंबर की सिलाई लगाई है। ये नौ नंबर की सिलाई से मैंने बनाया इसे। इसे मैंने फंदे डालने के बाद जब यहाँ से मैंने फंदे डाले हैं तो यहीं से मैंने ये सिलाई लगा ली है और पूरी जब तक मेरी ये जैकेट कंप्लीट नहीं हो जाएगी जब तक मैं इसी सिलाई से बनाऊंगी। तो फ्रेंड्स देखिए बैक पार्ट में मैंने यहाँ पे 128 फंदे लिए थे बॉर्डर में। यहाँ पे यहाँ पे मैंने 128 फंदे ले रखे हैं और फिर इसके बाद इसमें मैंने ये बॉर्डर बनाया है। तो ये बॉर्डर भी मैंने अपने चैनल पे बताया हुआ है। ये बॉर्डर तीन के मल्टीपल करके दो फंदे एक्स्ट्रा लेने होते हैं तो हमारा ये बॉर्डर एडजस्ट हो जाता है और देखिए बहुत ही बढ़िया लगता है। आप चाहें तो ये बॉर्डर पूरे में भी बना सकते हैं। मैंने सिर्फ ये बॉर्डर के तरीके से इसमें अप्लाई किया है। और ये बॉर्डर बनने के बाद देखिए मैं आपको बताती हूँ कि ये बॉर्डर मैंने कितने इंच का बनाया है। तो देखिए यहाँ पे ये हमारा ढाई इंच का मैंने बॉर्डर बनाया है और उसके बाद से देखिए मैं आपको दिखाऊं कि ढाई इंच का यहाँ पे मैंने बॉर्डर बनाया है, ये देखिए। और फिर उसके ऊपर मैंने ये दूसरी डिज़ाइन डाली है।
तो ये डिज़ाइन इसमें जो है तो इसमें से लेकिन जब ये बॉर्डर बना लिया मैंने तो यहाँ पे दो फंदे मैंने यहाँ पे कम किए हैं ऊपर। उसके बाद फिर ये डिज़ाइन मेरी एडजस्ट हुई है। तो ये देखिए, ये मेरी ये इस बॉर्डर बनाने के बाद इसके ऊपर डिज़ाइन डाला है। फिर देखिए इसका जो है तो मेरे को ये टोटल ट्वेंटी एट के करीब मेरे को ये जैकेट कंप्लीट करनी है। ट्वेंटी एट इसकी लंबाई चाहिए जिसके लिए मैं बना रही हूँ तो उनको कंप्लीट कंप्लीट चाहिए। तो देखिए इसको बनाने के बाद मैंने ये डिज़ाइन डाला है। ये डिज़ाइन भी मैंने अपने इसमें चैनल में बताया हुआ है तो आप उसमें से देख सकते हैं फ्रेंड्स। अगर जो आपको ये डिज़ाइन बनाना है तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप मेरे को कमेंट करके बता दीजिएगा तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और देखिए यहाँ से लेके वहाँ तक मेरी जो ये मुड्ढा जहाँ मैंने घटाया इसका, तो इसकी देखिए ये इसकी लंबाई मेरी टोटल बीस इंच है। बीस इंच इसकी मेरी टोटल लेंथ है। देखिए मैं आपको नाप के दिखाती हूँ, ये देखिए ये फिर मैंने मुड्ढा घटाया है। इसको ऊन को ज़्यादा खींचना नहीं है हमें, ऐसे ही आराम से करना। तो ये देखिए आप, ये यहाँ तक बीस इंच है ये टोटल। ये देखिए बीस इंच इसकी टोटल लंबाई है। फिर उसके ऊपर मैंने जो है तो मुड्ढे की कटिंग की है। तो यहाँ पे मैंने पाँच चार तीन दो एक फंदे घटाए हैं मुड्ढे पे। और अब ये मेरा बैक पार्ट बन के कंप्लीट हो गया है फ्रेंड्स। बैक पार्ट में इतना ज़्यादा कुछ करना नहीं होता है। अगली बार से मैं जब कोई प्रोजेक्ट बनाऊंगी तो मैं मुड्ढे की कटिंग वगैरह बैक पार्ट की भी करके दिखाऊंगी पूरा। तो देखिए इसमें मैंने ये मेरा बैक पार्ट पूरा कंप्लीट हो चुका है। इसको देखिए इसकी मैंने यहाँ से ये देखिए इस तरीके से ये मेरी आठ इंच की ये मेरी पूरी कंप्लीट हो गई, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया कि मैं डबल XL Size का बना रही हूँ। ये देखिए आठ इंच मेरा ये पूरा कंप्लीट हो गया है ये। तो ये मेरी बैक पार्ट कंप्लीट है। और अब देखिए मैं आपको इसका फ्रंट पार्ट दिखाती हूँ, ये वाला। इसमें मैं आपको मुड्ढे की कटिंग करके दिखाऊंगी दोनों में। तो देखिए यहाँ पे फिर जैसा मैंने आपको बताया कि बैक पार्ट में मैंने यहाँ पे ट्वेंटी एट फंदे ले रखे हैं, तो ट्वेंटी एट ले रखे हैं तो उसका हाफ बैक पार्ट में उसका हाफ लेना है हमें। तो यहाँ पे मैंने टोटल सिक्सटी फोर फंदे लिए हैं पहले, तो यहाँ पे बॉर्डर बनाने के लिए ये देखिए ये ये एक साइड ये और ये दूसरे पार्ट का ये। तो यहाँ पे मैंने दोनों में सिक्सटी फोर सिक्सटी फोर वो और प्लस सिक्स फंदे और बटन पट्टी के लिए ले रखे हैं। ये बटन पट्टी मेरी तेरह फंदों की है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैंने सिक्सटी नाइन टोटल सिक्सटी नाइन फंदे यहाँ पे लिए हैं। जो हमारा फ्रंट का बॉर्डर है यहाँ पे टोटल मैंने सिक्सटी नाइन फंदे लिए हैं यहाँ पे।
सिक्सटी नाइन फंदे लेने के बाद ऊपर एक फंदा हमने कम किया है और यहाँ पे हमारा तो ये बटन पट्टी भी मिला के जो एडजस्ट किया है हमने तो ये हमारा टोटल सिक्स तेरह फंदे की बटन पट्टी बनी है और बाकी के जो फंदे बचे हैं उसमें हमारा ये डिज़ाइन एडजस्ट किया है। तो मैं आपको इसका एक फ्रंट का एक पार्ट बना के दिखाती हूँ उसी क्योंकि इसमें मैंने फंदे किस तरीके से एडजस्ट किए, जो मैंने पहले वीडियो बनाई थी इसकी तो उसमें मैंने आपको दिखा रखा है कि इसमें किस तरीके से मैंने ये बॉर्डर के बाद जो है तो यहाँ पे ये डिज़ाइन एडजस्ट किया और कैसे बटन पट्टी बनाई है। तो मैं आपको इसके इस पार्ट में बताऊंगी कि ये फंदे कैसे एडजस्ट करने हमें, तो आशा करती हूँ आप समझ पाएंगे। तो फ्रेंड्स टोटल पचपन फंदे में हमारा ये डिज़ाइन एडजस्ट हुआ है। यहाँ से लेके इधर, यहाँ से ये ऊपर वाला डिज़ाइन मैं बता रही हूँ, यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा ये जो है तो पचपन फंदों में एडजस्ट हुआ है। प्लस ये एक मैंने यहाँ पे चैन बनाई हुई है तो इसको भी मिला के फिफ्टी सिक्स फंदे हो गए और बाकी ये तेरह फंदों में हमारी ये बटन पट्टी बनी है। जो मैंने बॉर्डर में डिज़ाइन डाला था वही हमारी बटन पट्टी में चल रही है। और इसकी मेरी मुड्ढे की कटिंग तक मेरा ये बन चुका है एक साइड का ये पार्ट। और अब मैं आपको दूसरा पार्ट बना के दिखाऊंगी और इसमें कज भी बनाना है कि कज कैसे बनेगा, तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगी फ्रेंड्स। तो देखिए ये मेरा राइट पार्ट बन के कंप्लीट हो गया है, राइट मुड्ढे की कटिंग तक ये मेरा राइट पार्ट हो गया। अब लेफ़्ट पार्ट में आपको बताऊंगी कि ये कैसे बनेगा। तो इसका भी मैंने बॉर्डर फ्रेंड कंप्लीट कर लिया है। बॉर्डर में तो ज़्यादा कुछ नहीं करना होता है, इसमें सिंपल सिंपल बॉर्डर बना लेना है। ये डिज़ाइन आप मेरे चैनल से देख सकते हैं, मैंने बना रखा है ये डिज़ाइन, तो उसमें से आप देख के बना सकते हैं, सीख सकते हैं इसे। और अब ये मेरा लेफ़्ट पार्ट है इसका फ्रंट का, तो इसको देखिए मैं आपको बताती हूँ कि इसको कैसे हमें जो है तो बटन पट्टी के फंदे एडजस्ट करने हैं और ये डिज़ाइन कैसे एडजस्ट करना है। फ्रेंड्स जो हमारी ये डिज़ाइन है ऊपर वाली, ये वाली जो डिज़ाइन है, ये हमें अठारह के मल्टीपल फंदे लेके दो फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे तो हमारा ये डिज़ाइन एडजस्ट हो जाएगा। तो देखिए इसकी पहली, इसमें मैं आपको बताती हूँ कि ये जैसे मेरा बॉर्डर, ये फ्रेंड्स मेरा ये बॉर्डर कंप्लीट हो गया है। अभी इसकी मैं उल्टी सिलाई में हूँ, तो इसमें मेरे को एक फंदा कम करना है एक जगह, तो मैं इसे जो है तो पूरा उल्टा उल्टा बनाना है मेरे को, पूरा उल्टा उल्टा बना के बीच में कहीं पे भी मैं एक फंदा कम कर दूँगी ताकि मेरा डिज़ाइन जो है तो एडजस्ट हो जाए। लेकिन यहाँ पे मेरे को ये अपनी बटन पट्टी भी स्टार्ट करनी है, क्योंकि ये हमारा लेफ़्ट पार्ट है और ये राइट है और ये हमारा लेफ़्ट पार्ट है, तो इसमें यहाँ पे बटन पट्टी बनी हुई है, हमें जो है तो ये इसी तरीके से इसमें भी बनानी है। तो देखिए इसको ऐसे रखते हैं ये हमारा, तो ये यहीं पे हमारी बटन पट्टी बनेगी। तो देखिए बताती हूँ मैं कि कैसे जो है तो हमें ये बॉर्डर के लिए बटन पट्टी के लिए कैसे फंदे एडजस्ट करने हैं।
और यहीं पे फिर बीच में हम अपना एक फंदा जो हमारा एक्स्ट्रा है तो वो हम कम कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, पहले हम यहाँ पे फ्रेंड्स ये बटन पट्टी हमारी उल्टी साइड से स्टार्ट होती है। तो देखिए उल्टी साइड से इसकी डिज़ाइन डलती है। तो देखिए यहाँ पे हम एक फंदा ये हमारा जो एस स्टिच है उसको बना लेंगे। फिर उसके बाद देखिए तीन का एक करना है हमें, धागे को पीछे की तरफ करेंगे, फिर इस एक फंदे से हमें तीन बार जो है तो फंदा निकालना है। तो एक निकल गया सीधा, दूसरा ये उल्टा, तीसरा धागे को पीछे की तरफ करेंगे और ये देखिए हमारा ये तीसरा फंदा जो है तो सीधा बना लिया। धागे को अपनी तरफ करेंगे और ये तीन फंदे, एक दो तीन, तीन का हम यहाँ पे एक करेंगे। फिर देखिए धागे को पीछे की तरफ करना है और ये देखिए एक अपनी तरफ किया धागा, दो धागा पीछे की तरफ किया, तीन, ये एक ही फंदे से हमें तीन बार निकालना है। धागे को अपनी तरफ करेंगे, फिर तीन का एक करना है, ये इस तरह के इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पे एक बार काउंट कर लेते हैं कितने यहाँ पे टोटल हमारे तेरह फंदे होने चाहिए। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस और एक बार अभी यहाँ पे और हम बनाते हैं बारह तेरह और ये ये हो गए हमारे। देखिए तेरह फंदे हो गए और ये देखिए इसको हम उल्टा बनाएंगे और फिर देखिए सात जितने भी फंदे हैं ये हमारे उल्टे ही बना लेंगे, बीच में कहीं भी एक फंदा हम घटा देंगे। तो टोटल हमारा बटन पट्टी भी सिक्सटी एट फंदे में हमारा ये एडजस्ट हो जाएगा डिज़ाइन हमारा। तेरह फंदों में बटन पट्टी और सिक्सटी एट टोटल हमारे सिक्सटी एट फंदे में बटन पट्टी भी और ये डिज़ाइन भी हमारी एडजस्ट हो जाएगी। तो देखिए इसे ऐसे पूरा उल्टा उल्टा उल्टी साइड से बना लेते हैं, फिर सीधी साइड से हमें सीधी सिलाई ही बनानी है। तो एक बार मैं इसको पूरा बना लेती हूँ उल्टी तरफ से उल्टा, फिर मैं सीधी साइड इसकी दिखाती हूँ फ्रेंड्स कि वो कैसे बनेगी। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ से हमारी डिज़ाइन स्टार्ट होगी। तो पहला फंदा उल्टा स्टिच, फिर देखिए धागे को पीछे की तरफ करेंगे और जितने भी हमारे फंदे हैं इस तरीके से हमें सीधा सीधा बना लेना है। ऐसे जितने भी फंदे हैं सारे ऐसे सीधे सीधे बना लेंगे। जहाँ पे हमारी बटन पट्टी है उसके पहले तक हमें ऐसे सारे फंदे सीधे सीधे बना लेने हैं।
तीन तार का ऊन ध्यान से बनाना होता है कि हमारा कोई भी ये जो है तो जो है ये तीन फंदे, तीन मतलब फंदे ये तीन तार से जो बन रहे हैं तो ये हमारा एक भी अगर जो गिर जाएगा तो बेकार लगता है, तो इसलिए इसको ध्यान से बनाना होता है। तो सारे फंदे ये हमें ऐसे सीधे सीधे बना लेने हैं यहाँ तक। जो हमारे ये तेरह फंदे यहाँ पे बटन पट्टी के लिए हमने बना रखे हैं, तो ये ते, इन तेरह फंदों के से पहले पहले तक पूरा हमें ऐसे सीधा सीधा बना लेना है इसे ऐसे। ये हमारी डिज़ाइन की पहली सिलाई है और इस तरीके से हमारे फंदे इसमें डिज़ाइन के साथ एडजस्ट हो जाएंगे इस तरीके से। तो मैं वहाँ तक बना लेती हूँ बटन पट्टी के पास तक, फिर मैं आपको दिखाती हूँ फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा यहाँ तक बन गया है और ये हम यहाँ बनाने के बाद जो है तो मेरा एक एक फंदा हमारा यहाँ पे रह रहा है। यहाँ पे हम इसको इस ये जो हमारा यहाँ पे ना हम ऐसे सिलाई डालेंगे और ना ही उल्टा, जस्ट इसके नीचे से ऐसे हमें सिलाई डालना है। तो ये इस तरीके से ऐसे, तो हमारी ये जो है तो इस तरीके की ये जो धारी बनी हुई है, इस तरीके की एकदम सीधी सी धारी बनती हुई चली जाएगी बटन पट्टी के बगल से। अब देखिए इनको हमें ये जो हमारे बटन पट्टी के फंदे हैं ये हमको ऐसे उल्टे उल्टे ही बना लेने हैं। एक हो गया, दो हो गया, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह और लास्ट का ये हमारा तेरह। इस तरीके से हमारा ये बटन पट्टी तो एडजस्ट हो गया। अब डिज़ाइन भी हमारी स्टार्ट हो चुकी है यहाँ से। अब देखिए डिज़ाइन की हमारी उल्टी सिलाई तो पूरी उल्टी बनेगी, लेकिन बटन पट्टी हमारी उल्टी साइड से ही बनती है। तो देखिए एक बार मैं आपको और भी दिखा देती हूँ कि बटन पट्टी हमारी अब कैसे बनेगी। तो पहले हमने यहाँ पे दो का एक किया था, तो अब हमारा एक फंदा तो स्टिच ये हमने बना लिया। अब देखिए इस फंदे को एक बार ऐसे बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, दूसरा फंदा उल्टा, तीसरा जो है तो ऐसे सीधे की तरफ से बना लेंगे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर ये तीन का एक करेंगे इस तरीके से, धागा पीछे की तरफ करेंगे, फिर से देखिए इसे ऐसे एक सीधा, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, धागा पीछे की तरफ एक सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे का एक करेंगे। यहाँ पे जो हमारे बटन पट्टी के फंदे फ्रेंड्स उल्टी साइड से समझ में आ जाता है कि ये बटन पट्टी के फंदे हैं, यहाँ पे हमें डिज़ाइन डालना है। अब देखिए बटन पट्टी जैसा बनाना है। अब देखिए फिर से ये हमारा ये एक से हमें तीन बनाने हैं। इसी तरीके से धागा अपनी तरफ करेंगे और ये लास्ट का हमारा ये तीन का एक करेंगे। एक में से तीन बनाना है और तीन फंदों का एक करना है, यही हमें रिपीट करना है। आप देखिए इसको हम ऐसे जितने भी हमारे फंदे हैं उल्टी साइड से, ये हमारे डिज़ाइन वाले जो फंदे हैं ये वाले, ये तो इसकी हर एक डिज़ाइन की उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बनेगी। और जो ये बटन पट्टी हम बना रहे हैं तो इसकी हमारी जो सीधी साइड आएगी तो वो उल्टी बनेगी और जो ये बैक पार्ट बैक साइड होता है तो ये हमारा इसमें बनेगा, मतलब घटेगा और बढ़ेगा फंदा इस तरीके से। तो ये उल्टा उल्टा बना लेते हैं। फिर इसके फ्रंट में डिज़ाइन कैसे डालनी है वो मैं आपको दिखाती हूँ और इस सिलाई में आप हमारा कज भी बनाएंगे तो वो भी दिखाती हूँ। तो इसे मैं बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स, हमें यहाँ से हमारी ये डिज़ाइन की हमारी तीसरी सिलाई है। तो ये देखिए पहला फंदा हमें एज स्टिच ये ऐसे उतार लेंगे। अब देखिए दो का एक करना है, ये हम दो का एक करेंगे। तीन बार हमें दो का एक करना है फ्रेंड्स। तो एक बार हो गया, ये देखिए हमने दूसरी बार किया, ये तीसरी बार दो का एक किया। अब देखिए धागे को पीछे की तरफ, धागे को अपनी तरफ ही रखना है और अब यहाँ पे छः जाली डालना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, धागे को अपनी तरफ करेंगे, फिर छः, छः बार जाली डल गई। तो अभी हमने यहाँ पे तीन बार, तीन बार किया है दो का एक, अब हमें भी यहाँ पे छः बार करना है। तो देखिए एक, दो, धागा अपनी तरफ ही रखना है, दो फंदों का एक करते जाना है, तीन, चार, पाँच और ये हो गया छः। फिर देखिए अब यहाँ पे छः फंदों में हमें जाली डालनी, धागा अपनी तरफ ही रखना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। इसी को हमें बार बार अपने जितने फंदे हैं इसी तरीके से हमें रिपीट करना है। और जब ये हमारी यहाँ पे बटन पट्टी वाले इधर के फंदे आएंगे तो जो मैंने यहाँ पे एक ये यहाँ पे किया है, यहाँ पे ये एक जो हमने चैन बनाने के लिए किया है, इससे पहले के तीन फंदे को इसी तरीके से जैसे हमने यहाँ पे स्टार्टिंग में तीन का एक, तीन, दो का एक, दो का एक तीन बार किया है, तो यहाँ पे भी हमें उसी तरीके से करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं फिर से आपको एक बार दिखाती हूँ। देखिए ये जाली हमारी डल गई। अब इसके बाद फिर से हमें यहाँ पे छः बार दो का एक करना है। छः बार में हमारे बारह फंदे यहाँ पे बारह फंदे, बारह फंदों में हमें दो का एक करना होता है। तो तीन हो गया, फिर देखिए चार, पाँच और ये छः। धागे को अपनी तरफ ही रखना है और फिर से छः बार छः फंदों में हमें जाली डालनी। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। और अब देखिए यहाँ पे लास्ट में जो हमारे यहाँ पे छः, हम छः बार यहाँ पे जो दो का एक, दो का एक कर रहे हैं, तो जो ये जाली डाल रहे हैं उसी से हमारे ये फंदे बराबर हो रहे हैं। हमारे फंदे अगर जो यहाँ पे कम हो रहे हैं तो जाली डालने से यहाँ पे बढ़ भी रहे हैं। तो जितने फंदे हैं ये हमारे उतने ही रहेंगे, ये हमारे कम या ज़्यादा नहीं होंगे फंदे। तो देखिए यहाँ पे अब हम एक बार और तीन बार तो इसमें छः फंदों का दो का एक, दो का एक करेंगे यहाँ पे। ये देखिए यहाँ पे हमारी देखिए लेफ्ट पार्ट में यहाँ पे ये हमारे फंदे एडजस्ट हो गए हैं, डिज़ाइन हमारी एडजस्ट हो गई है इतने में। अब देखिए फिर से सेम चीज़ हमें यहाँ पे इसके हमें नीचे से हमें इसमें ये जो है इसके नीचे से हमें ऐसे सीधा बनाना है, धागा पीछे की तरफ करेंगे और इसके नीचे से ऐसे सिलाई डाल के और यहाँ पे एक फंदा ही सीधा बना देंगे तो ये हमारी चैन जैसे बनना स्टार्ट हो जाएगी। अब देखिए ये हमें यहाँ पे उल्टे उल्टे फंदे बनाने हैं। तो देखिए यहाँ पे ये बटन पट्टी में तो हमारा ये उल्टा उल्टा बनेगा, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ ये ये भी ध्यान देना है कि यहाँ पे बटन पट्टी बनाने के ये कज बनाना है हमें, तो कज कैसे बनेगा। तो देखिए तेरह फंदे हैं यहाँ पे हमारे, यहाँ पे टोटल तेरह फंदे हैं बटन पट्टी बनाने के लिए। तो देखिए हम यहाँ पे इस साइड फंदा हमारा ज़्यादा रहेगा और इधर कम रखना है। तो देखिए एक हो गया, दो हो गया, तीन, चार और ये पाँच हो गया। और इस साइड कितने फंदे हो बच रहे हैं हमारे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ फंदे यहाँ पे हम, और यहाँ पे आठ फंदे हमारे रहेंगे। अब देखिए यहाँ पे हम सिलाई में ऐसे लपेट के जाली डालेंगे, सिलाई में लपेट के जाली डालेंगे और इसको जो है तो उल्टा बनाएंगे। यहाँ पे हमें कज बनाना है इसलिए हम यहाँ पे जाली डाल रहे हैं। और जितने फंदे ये हैं हमारे इनको हम ऐसे ही उल्टे उल्टे बना लेंगे इस तरीके से। अब देखिए फिर से हमारा ये उल्टी साइड आ गया है। और यहाँ पे हमें ये ध्यान रखना है, वो जो हमने कज के लिए जाली डाली है उसको हमें ध्यान रखना है कि उसी की वजह से हमारी यहाँ पे कज बनेगी। अब देखिए यहाँ पे हमने प-, प-, जो पिछली सिलाई में बनाया था तो यहाँ पे एक फंदे से हमने तीन बनाया था, तो यहाँ पे अब हम तीन का एक कर देंगे। ये एक फंदा एस स्टिच, इसको मतलब ये एस स्टिच मान लीजिए या इसका बटन पट्टी का फंदा, और ये एक फंदे से हम तीन बनाएंगे। तो एक सीधा उल्टा और देखिए पीछे की तरफ करके ये सीधा, धागे को अपनी तरफ करेंगे और फिर से देखिए तीन का एक करेंगे यहाँ पे ऐसे। इसको हमें ऐसे ही बना लेना है। ये हमारा कज है, इसको इस जाली को देखिए ऐसे ही बना लेना है। आप चाहें तो इसमें डबल लपेट भी लगा के यहाँ पे कज बना सकते हैं, क्योंकि जैसे बटन आपकी जिस तरीके की जिस साइज़ की है उस हिसाब से आपको करना है। तो देखिए यहाँ पे हमने तीन का एक किया, ये हमारा कज के लिए हो गया। अब देखिए इसमें हमारे ये इस वाले फंदे से हमारा यहाँ पे एक फंदे से हमें तीन फंदे बनाने हैं, तो एक हो गया, धागा फं-, धागा अपनी तरफ किया तो दो हो गया और ये हमारा तीसरा हो गया। धागे को अपनी तरफ करेंगे और यहाँ पे तीन का एक करना है, ये ऐसे, ये उल्टा बनेगा। जो हमारा ये हम सीधा बना रहे थे सीधी साइड से, ये हमारा यहाँ पे उल्टा बना। और जितनी भी ये हमारे डिज़ाइन का, डिज़ाइन की उल्टी साइड की जितनी भी सिलाइयाँ आएंगी तो हर सिलाई यहाँ पे उल्टी ही पूरी बनेगी। तो इसको हमें ऐसे पूरा उल्टा उल्टा ही बना लेना है। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से हमें जो है तो अपना ये डिज़ाइन, मतलब इसका हमारा ये जो पैटर्न है ये वाला, ये हमारा पैटर्न डल चुका है यहाँ पे। देखिए इसको पूरा उल्टी साइड से पूरा उल्टा उल्टा बना लेना है। डिज़ाइन की, इस डिज़ाइन की उल्टी जितनी भी सिलाइयाँ आएंगी वो पूरी उल्टी उल्टी ही बनेंगी। सीधी साइड में सिर्फ एक सिलाई में इसमें डिज़ाइन डलता है, बाकी फिर उसके बाद ये तीन सिलाइयाँ उल्टी सीधी की बनती हैं, जिसमें से एक सिलाई सीधी की और दो सिलाई उल्टी साइड की आती हैं, तो वो पूरी उल्टी उल्टी ही बनती हैं। तो फ्रेंड्स मैं इसका ये पूरा बना लेती हूँ, फिर सीधे मैं आपको दिखाती हूँ कि डिज़ाइन हमारी किस तरीके से लगती है। देखिए डिज़ाइन की हम सीधी साइड आ गए हैं और अब ये पहला फंदा ये, ये स्टिच का जो है तो इसको उल्टा बनाने के बाद जितने भी फंदे हमारी बटन पट्टी से पहले के ये सारे ऐसे सीधे सीधे बन जाएंगे। देखिए डिज़ाइन इस तरीके से इसमें एडजस्ट हो गया है, इस तरीके से। देखिए ये जो, जो फंदे हमने घटाए हैं और ये जाली वाला है, तो इसको सीधी सिलाई हम पूरा सीधा बनाएंगे और यहाँ पे जो बटन पट्टी के फंदे हैं ये हमारे उल्टे बनेंगे। पूरा ये यहाँ तक जो हमारा बटन पट्टी से पहले का एक फंदा है यहाँ तक हमारा पूरा सीधा सीधा बनेगा। फिर यहाँ से जो है तो हमारी बटन पट्टी के फंदे ये पूरे उल्टे बनेंगे। उल्टी सिलाई में बटन पट्टी जैसे बनती है उस तरीके से बटन पट्टी बनेगी और उल्टी सिलाई पूरी उल्टी उल्टी आएगी। फिर उसके बाद से हमें जो है तो यहाँ पे डिज़ाइन डालना है। तो यानी कि एक ये डिज़ाइन पड़ने के बाद एक ये उल्टी सिलाई होगी, दूसरी सीधी हो गई, पूरा सीधा बनाना है। फिर जो है तो जब उल्टी सिलाई आएंगे तो पूरा उल्टा, उसके बाद फिर ये हमारी डिज़ाइन बनेगी। तो इसी तरीके से बार बार रिपीट करते हुए हमें अपनी इसकी फ्रंट पार्ट में जितनी हमें लेंथ चाहिए, जितनी इसकी यानी कि बीस इंच है टोटल बॉर्डर मिला के, तो पूरा ये हमें कंप्लीट कर लेना है। फिर उसके बाद हमारे मुड्ढे की कटिंग होगी, फिर गला घटेगा। तो मैं इसको ये पूरा बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तक मेरा ये ये यहाँ तक जो है तो सीधा बनाया मैंने, ये देखिए, ये आप देख पा रहे होंगे ये सीधा आ रहा है। फिर ये हमारा जो है तो बटन पट्टी के फंदे आ गए। तो ये मैंने पूरा उल्टा बनाया। अब ये देखिए मैंने जो यहाँ पे कज बनाया था तो उसका फंदा है, तो इसको देखिए मैं यहाँ पे किस तरीके से करूँगी। ये हमारा बन, बनाना तो सारे फंदे हमें उल्टे ही हैं। तो देखिए इसको हम ये ये जाली वाला फंदा और एक ये जो हमने उल्टी साइड से इसे उल्टा ही बनाया था, तो ये वाला फंदा और एक ये वाला फंदा, इस दोनों, इन दोनों को ही ऐसे लेके यहाँ पे हम दो का एक कर देंगे। तो जो हमारा जाली से बढ़ा हुआ फंदा था तो वो भी हमारा यहाँ पे एक हो गया। और ये देखिए हमारा यहाँ पे सुंदर सा कज भी बन के कंप्लीट हो गया है। और सारे फंदे इसी तरीके से ऐसे उल्टे उल्टे बना लेंगे। तो फ्रेंड्स मैंने इस डिज़ाइन, इस वीडियो में आपको ये कज बनाना भी दिखा दिया कि किस तरीके से बनता है, और मैंने आपको यहाँ पे ये डिज़ाइन भी एडजस्ट कैसे करनी इतने फंदे में और बटन पट्टी के फंदे कैसे एडजस्ट करने, इस वीडियो में मैंने आपको ये दिखाया। अगली वीडियो में फ्रेंड्स ये मेरी पूरी लंबाई मैं अपनी कंप्लीट कर लूँगी, तब मैं आपको जो है तो उसके मुड्ढे की कटिंग और इसमें गले की घटाई कैसे करनी वो मैं आपको दिखाऊंगी। तो देखिए इसमें पॉकेट मेरे को नहीं लगानी है फ्रेंड्स, इसलिए मैं आपको पॉकेट लगाना किसी दूसरे उस जो मेरा प्रोजेक्ट होगा तो उसमें मैं आपको दिखाऊंगी। तो अगली वीडियो मेरी इसकी मुड्ढे की कटिंग और गले की घटाई के लिए होगी फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो को यहीं पे मैं जो है तो अंत करती हूँ और आशा करती हूँ कि बताने का तरीका मेरे आपको समझ में आया होगा। ये XL Size का स्वेट स्वेटर है, डबल एक्सल को बहुत ही आराम से आ जाएगा। मैंने इसमें जितने भी फंदे रखे हैं उस तरीके वो मैंने आपको बताया, डिज़ाइन कैसे एडजस्ट करनी वो भी बताया। इसमें मैं राइट साइड का मैंने आपको मेज़रमेंट बता रखा है कि कितने फंदे लिए हैं, कितने मतलब बॉर्डर में और कितना ऊपर। आज की वीडियो में मैंने फिर से दोबारा रिमाइंड आपको करा दिया है। तो आशा करती हूँ कि मेरा बताने का तरीका आपको समझ में आया होगा, आप अच्छी तरीके से समझ पाए होंगे। तो फ्रेंड्स आपको भी अगर जो एक्सल या डबल XL Size की जैकेट बनाना है तो आप इसे जिस तरीके से मैंने स्टार्टिंग से बताया, बैक पार्ट हो या इसका राइट का फ्रंट पार्ट हो, तो उस तरीके से आप फंदे ले लीजिए और बनाइए और बहुत ही आसानी से आप बना लेंगे। ये डिज़ाइन भी बहुत ही सरल है। तो अगर आपको मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस प्रेस करें ताकि मेरी वीडियो की आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thank you.